नमस्कार दोस्तों, आज हम एक आर्टिकल पर चर्चा करने वाले हैं जो the Hindu newspaper और the print में प्रकाशित हुआ है। ठीक है, बहुत ही अच्छा आर्टिकल है। यहाँ से यूपीएससी मेंस और प्री में अच्छे क्वेश्चन आ सकते हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये लेसन होने वाला है। पाँच से दस मिनट का लेसन होगा, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट होगा कि इस लेसन को देखने के बाद में आपको बहुत अच्छा मतलब एक नॉलेज मिल सकता है इस टॉपिक से संबंधित, है ना। कि जैसे बहुत सारे क्वेश्चन आजकल ऐसे आते हैं जो कि क्लाइमेट चेंज और इंडियन मानसून से जुड़े होते हैं ना। और इस बार आपने यदि मेंस के पेपर देखे होंगे तो जीएस फर्स्ट और जीएस थ्री के अंदर जो भी ज्योग्राफी से संबंधित क्वेश्चन आए हैं वो डायनेमिक क्वेश्चन है, यानी जो भी नया बदलाव आप आसपास देखते हो वैसे क्वेश्चन आते हैं कि कैसे जलवायु परिवर्तन से ग्लेशियर पिघल रहे हैं, किस प्रकार मतलब कृषि क्षेत्र हमारा प्रभावित हो सकता है और किस प्रकार इंडियन मानसून इन इन चीज़ों से प्रभावित होता है। तो आज का जो हेडिंग है, जो टॉपिक है, द हिंदू में प्रकाशित, आप ये आर्टिकल पढ़ सकते हो। साइंस और टेक का जो एक पेज आता है उस पर यह आर्टिकल प्रकाशित हुआ है। How Asian desert dust enhance Indian summer monsoon. इसका मतलब है कि किस प्रकार जो भी रेतीले तूफान और चक्रवात जो आते हैं कि पश्चिमी एशिया से, आजकल आप आजकल हाल ही में आपने देखा है कि किस प्रकार आंधी तूफान वहाँ से उनकी बारंबारता में वृद्धि हुई है और भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ उनकी और उनमें वृद्धि हुई है, बढ़ने की वृद्धि हुई है। तो ये किस प्रकार इंडियन मानसून को प्रभावित करते हैं, इस लेसन में हम यही इसी को जानने वाले हैं। ठीक है, तो यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, लेसन को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि मैं अच्छे लेसन लेकर आता हूँ और मुझे तीन बार I A S interview देने का भी अनुभव है और मैं ऑलरेडी मतलब निबंध और इथिक्स का पूरा कोर्स करवा चुका हूँ, एकदम फ्री में करवा चुका हूँ। आप वो लेसन भी जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हो। और इसके अलावा आप मेरे TELEGRAM CHANNEL से भी जुड़ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM CHANNEL का मैं लिंक दे दूँगा। अदरवाइज़ आप टेलीग्राम चैनल टेलीग्राम पे जाकर सर्च भी कर सकते हो, study I A S with Dharmendra Jakhar. यहाँ पे मैं डेली बेसिस पर जो भी मेरे नोट्स होते हैं ना वो शेयर करता हूँ। तो आइए शुरू करते हैं आज का आर्टिकल। देखो, सामान्य भाषा में ये बताया गया है कि जो भी डेजर्ट डस्ट पार्टिकल्स है ना, ये इंडियन मानसून के साथ इनका पॉजिटिव संबंध है। इसमें बताया गया है कि जब जब ऐसी घटनाएं देखी गई है कि जो मध्य एशिया या अरब अरब प्रायद्वीप जो है वहाँ से जो डस्ट तूफान आते हैं, चक्रवात आते हैं, ये अरब सागर की ओर आते हैं और यहाँ पर आकर क्या करते हैं, ये डस्ट पार्टिकल के साथ में जो अरब सागर की जो मॉइस्चर है उसके साथ इनका संबंध होता है। और ये बताते हैं कि इनका जो भारतीय मानसून मुख्य रूप से जुलाई के महीने में भारतीय मानसून को मजबूती प्रदान करते हैं। यानी इसका संबंध हम देखें, आप सामान्य भाषा में इसको देखना चाहो तो जो डस्ट डस्ट पार्टिकल है या डस्ट जो तूफान है, इनका भारत के मानसून के साथ में सकारात्मक संबंध है। यानी इनके आने से भारतीय मानसून में और ज़्यादा वृद्धि होती है, अच्छी वर्षा होती है। तो सामान्य भाषा में तो ये समझ लेना। यदि प्री में ऐसा कुछ आता है तो स्टेटमेंट बेस्ड कुछ ना आए तो इसको आप ऐसे ही समझना कि हाँ इसका संबंध पॉजिटिव संबंध है दोनों का। ठीक है, तो हम आगे स्टडी को देखते हैं कि आप जानते हो कि भारतीय जो ग्रीष्मकालीन मानसून है वो कब आता है। वो मानसून हमारा रहता है जून से लेकर सितंबर तक रहता है। आपको ये पूरा नॉलेज है, एन सी ई आर टी आप पढ़ चुके हो तो आपको नॉलेज होता है कि भारतीय मानसून कैसे आता है। तो यहाँ पे हम अपना टॉपिक ये तो नहीं है कि भारतीय मानसून, अपना टॉपिक है कि भारतीय मानसून से जुड़ा हुआ है।
तो सामान्य रूप से हम थोड़ा सा देख लेंगे भारतीय मानसून, ग्रीष्मकालीन मानसून कैसे आता है। तो ये जून से सितंबर के बीच में आता है। और आप इस समय जानते हो कि जो I T C Z यानी अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, जो कि निम्न दाब का क्षेत्र है, सूर्य के उत्तरायण होने से भारतीय उपमहाद्वीप पर होता है। और इस समय दक्षिण पश्चिम मानसूनी जो हवाएं होती हैं वो भारत की ओर आती है इस लो प्रेशर को बढ़ने के लिए, जो कि सागरीय जो आर्द्रता है अपने साथ लेकर आती है। आप सामान्य रूप से इसको समझने की कोशिश करना, जैसे ये इंडिया है, यहाँ पे छोटे रूप में बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे इक्वेटर है, ठीक है। अब इस समय जो I T C Z होता है ना, I T C Z भारतीय भूमि पे है, I T C Z यानी ये लो प्रेशर जोन है, ठीक है। सूर्य उत्तरायण है कर्क रेखा के आसपास है ना, तो ये कौन सा है, I T C Z है। और इस समय यहाँ पे काफ़ी डस्ट पार्टिकल वाले चक्रवात जो तूफान होते हैं ना, वो इस क्षेत्र में आते हैं, ठीक है, यहाँ पे आते हैं। तो यहाँ पे अरब सागर अपना है, ठीक है। तो ये जितने भी आप जानते हो डस्ट पार्टिकल और जितने भी पार्टिकल होते हैं, क्या रोल इनकी भूमिका होती है, इनकी भूमिका होती है एक एरोसोल की तरह, या इनकी भूमिका होती है जितने भी ये पार्टिकल होते हैं जैसे है ना, तो जो आर्द्रता जो होती है ना इनके ऊपर संग्रहित होती है और जल की बूंद के रूप में बदल जाती है। यदि प्रकृति के अंदर ये पार्टिकल नहीं होती, चाहे डस्ट के पार्टिकल हो या पॉल्यूशन के पार्टिकल हो या नमक के पार्टिकल नहीं होते, तो शायद वर्षा भी नहीं होती, क्योंकि आप जानते हो वर्षा की बूंदों को बनने के लिए मतलब कुछ आधार चाहिए, जल शिखर चाहिए इनको, वो ये पार्टिकल भूमिका निभाते हैं। तो ये डस्ट जो आती है अरब सागर की ओर आती है, तो एक तो यहाँ पर एरोसोल की भूमिका निभाती है। एरोसोल क्या करता है, जो सूर्य की जो उष्मा होती है ना उसको एब्जॉर्ब करता है। एब्जॉर्ब करने से क्या होगा, यहाँ पे इस क्षेत्र का जो वायुमंडलीय परिसंचरण है उसका टेम्परेचर जो है बढ़ेगा, ठीक है। इसके कारण करेगा क्या होगा, आर्द्रता धारण करने की क्षमता बढ़ जाएगी। तो आर्द्रता धारण करने की क्षमता बढ़ेगी तो ये निश्चित रूप से जो इंडियन मानसून की हवाएं इस समय दक्षिण पश्चिम मानसून से भारतीय भूमि पर आ रही है, इसके साथ जुड़ के भारतीय मानसून को ये मजबूत करेगी। सामान्य भाषा में ये है, सामान्य भाषा में ये आर्टिकल यही बात कहता है कि जो एशियन डेजर्ट डस्ट है ना, वो भारतीय मानसून समर मानसून के साथ में सकारात्मक संबंध रखती है। और इस तरह से आप इसको डायग्राम को बना के भी प्रेजेंट कर सकते हो, बहुत ही आसान भाषा में इसको आप बता सकते हो। आगे मैं एक दो डायग्राम बता के बता आराम से आपको समझाऊंगा डायग्राम के माध्यम से, ईजी भाषा में। इसमें बताया गया आर्टिकल में कि जुलाई माह में क्या होता है कि तिब्बत का पठार और ईरान का पठार क्या करते हैं, अधिक उष्मा ग्रहण करते हैं, और जिसके कारण क्या होता है, जो मध्य क्षोभमंडल जो होता है उसमें वायुमंडलीय परिसंचरण में बदलाव देखने को मिलता है। यहाँ पे काफ़ी गति की घटनाएं घटती है, ठीक है। मुख्य रूप से तापमान में वृद्धि होने लगती है और इसके कारण क्या होगा, वायु की आर्द्रता ग्रहण करने की क्षमता में वृद्धि हो जाएगी। दोस्तों यदि आपको पता हो कि जैसे ये हमारी भारतीय भूमि, थोड़ा सा अच्छा डायग्राम नहीं बनाए, कोशिश करते हैं अच्छे बनाए, फास्ट बनाना हो तो ऐसे बना सकते हो कि ऐसे, मतलब ये इंडियन भूमि है, ठीक है। इस समय ये घटना बता रहा है कि यहाँ पे जैसे तिब्बतन प्लेटो है और यहाँ पे ईरान का जो प्लेटो उसके बारे में ये बोल रहा है कि ये क्या करेंगे, आप जानते हो ये दोनों मतलब इनकी ऊंचाई चार हज़ार से पाँच हज़ार मीटर के आसपास है, तो ये सूर्य की एनर्जी भी ज़्यादा प्राप्त करते हैं। आप जानते हो कि उष्मा अधिक प्राप्त करेंगे और आसपास वाला क्षेत्र क्या होगा, गर्म होगा, तो आसपास वाला वायुमंडलीय परिसंचरण भी गर्म होगा। और एक चीज़ आप जानते हो कि इस समय तिब्बत का पठार गर्म होकर क्या होगा, यहाँ पे एक मतलब जेट स्ट्रीम पैदा होती है जिसको कोटेश्वरम की पूर्वी जेट बोलते हैं, जो कि अफ्रीकन भूमि के पास जाके नीचे डूबती है ना, तो इसमें जेट स्ट्रीम बहती है, ठीक है। यहाँ पे हाई प्रेशर होगा और इस तरफ लो प्रेशर होगा, तो भारतीय हवाएं क्या करेगी, जो मानसूनी हवाएं भारतीय भूमि की ओर आएगी, मजबूती से आएगी। तो कैसे मतलब तिब्बत का पठार भारतीय मानसून को मजबूत प्रदान करता है, इसका तो रोल पहले हमें पता था। अभी इसके बारे में नई स्टडी और आई है कि तिब्बत का पठार और भारतीय मानसून को मजबूत करने में भूमिका निभाता है। एक तो जेट सिस्टम के द्वारा, एक जैसे ईरान का जो प्लेटू यहाँ पे, ये भी बड़ी भूमिका निभाता है। ये क्या करते हैं, ऊपरी जो परि वायुमंडलीय परिसंचरण है ना, इसके अंदर क्या करेंगे, मतलब एक तरह से तापमान को बढ़ा देंगे, इसमें जो गुप्त उष्मा है वो भी उसमें वृद्धि होगी। और कुल मिलाकर जो भी इस समय जो उत्तरी भारत में आप देख सकते हो कि जो I T C Z है वहाँ पे मतलब पूरा जो मानसून का फिनोमिना है उसमें सकारात्मक ये बदलाव लाएंगे। तो इस स्टडी में ये बताया गया है। तो जुलाई माह में तिब्बत का पठार ये हमने पढ़ लिया कि वायुमंडलीय परिसंचरण में बदलाव देखने को मिलेगा। मुख्य रूप से तापमान में वृद्धि होगी तथा वायु की आर्द्रता ग्रहण करने की क्षमता में वृद्धि होगी, जो भारतीय मानसून को और अधिक मजबूत करेगी। इसमें कुछ और मतलब छोटी छोटी बातें बताई गई है कि सोलर डिमिंग और ग्लोबल डिमिंग प्रभाव क्या है। इसमें बताया गया है कि मानव जनित जो एरोसोल की घटना होती है ना, जो उत्पन्न एरोसोल होता है जैसे ब्लैक कार्बन और सल्फेट, ये क्या करते हैं, सौर विकिरण का अवशोषण और प्रकीर्ण करते हैं, यानी इसको फैला देते हैं, जिसके कारण क्या होगा, जो निचले धरती पर क्या होगा, फिर सूर्य का तापमान नहीं आ पाएगा, एकदम ठंडा उसमें ठंड बढ़ेगी या तापमान कम होगा, जिसकी वजह से क्या होता है कहीं ना कहीं मतलब जो मानसूनी हवाएं होती हैं वो कमज़ोर होने लगती है। ठीक है, सूर्य ताप की मात्रा कम होगी और इससे मानसून हवाएं कमज़ोर होगी, क्योंकि लो प्रेशर वगैरह जितनी भी घटनाएं घटती है वो नहीं हो पाएगा। तो सोलर डिमिंग और ग्लोबल डिमिंग का प्रभाव यही है कि मतलब किस प्रकार जो भी मानव के द्वारा जो पॉल्यूशन कारक होते हैं, निर्मित पॉल्यूशन कारक, ब्लैक कार्बन वगैरह होते हैं, ये तो क्या करते हैं कि जो हमारा मानसून होता है उसके साथ इनका नेगेटिव संबंध होता है। लेकिन दूसरी तरफ ये बताते हैं कि जो डस्ट एरोसोल होता है उसका संबंध भारतीय मानसून के साथ क्या है, बहुत ही पॉजिटिव इसको दिखाया गया है। तो इसमें बताया गया कि दूसरी तरफ सौर ताप वाला सौर ताप को अवशोषण करते हैं कौन, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं तिब्बत के पठार के ऊपर, या आप जान सकते हो कि ईरान के प्लेटू के ऊपर, जहाँ से काफ़ी ज़्यादा मतलब मिट्टी के जो तूफान आते हैं, रेतीले तूफान आते हैं, उनके बारे में बताया गया है कि ये दक्षिण की ओर क्या करते हैं, दक्षिण से उत्तर की ओर हवाओं को आकर्षण में वृद्धि करते हैं। इससे क्या होता है, यहाँ पे एक एक और मतलब शब्दावली दी गई है, एलिवेटेड हीट पंप है। मतलब इसका मतलब क्या है, ये मतलब जो दक्षिण से हवाएं आती हैं ना उत्तर की ओर, उनमें वृद्धि करती है, उनको एक तरह से आकर्षित करती है। तो इनका फिनोमिना इसके साथ ये जुड़ा हुआ फिनोमिना है। आगे इसमें बताया गया कि हाल ही में एक अध्ययन प्रकाशित हुआ। अभी आप दो तीन दिन से यदि न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो न्यूज़पेपर में भी ये घटनाएं आ रही है, गूगल करोगे तो आपको पता चलेगा ये कि, कि नई स्टडी प्रकाशित हुई है। इस स्टडी में बताया गया है कि पश्चिमी एशिया के, मध्य एशिया के जो डस्ट एरोसोल जो चक्रवात तूफान है वो भारतीय मानसून को निश्चित रूप से अच्छी गति प्रदान करते हैं या उनमें एक सकारात्मक संबंध देखा गया है। इसमें बताया गया है कि अरब सागर व प्रायद्वीपीय अरब प्रायद्वीप में मिनरल जो डस्ट के द्वारा एरोसोल प्रभाव को देखा जा सकता है, जिसमें अरब सागर के ऊपर डस्ट एरोसोल के द्वारा उष्मा का अवशोषण कर आर्द्रता धारण करने की क्षमता में वृद्धि की जाती है, जिससे दक्षिण पश्चिम भारतीय मानसून और अधिक मजबूत होता है।
आगे बताया गया है कि अरब प्रायद्वीप व मध्य एशिया से चलने वाली सामल विंड्स, ये याद रखना एक नई विंड्स भी इसमें चर्चा में रही है, सामल विंड्स, ठीक है। सामल विंड्स दोस्तों जैसे ये अरबियन प्लेटो है ना, ठीक है, आप इस मैप में देखना यहाँ पे यहाँ पे ये विंड ऐसे चलती है, ठीक है, और इस तरफ ये मतलब डस्ट पार्टिकल ये रेतीले तूफान लेकर आती है और फिर इंडियन मानसून के साथ इनका संबंध होता है। तो एक विंड भी आती है, हो सकता है प्रीलिम्स में ये पूछ ले कि सामन सामल विंड कहाँ बहती है ना, तो ये अरब प्रायद्वीप, आप थोड़ा गूगल करना इसके बारे में और देखना कहाँ कहाँ बहती है, इराक, ईरान इस तरफ ये बहती है, ठीक है, मतलब दक्षिण की तरफ बहती है। तो अरब प्रायद्वीप व मध्य एशिया से चलने वाली सामल विंड्स द्वारा अरब सागर व भारतीय उपमहाद्वीप की ओर डस्ट एरोसोल रेतीले तूफान भारतीय ग्रीष्म मानसून को मजबूत प्रदान करते हैं। तो ये क्या करती है, सामल विंड्स इनको लेकर आती है। देखो ये घटना जो भी इन डायग्राम और मैप से आप समझने की कोशिश करना, और जब ऐसा क्वेश्चन मैप में मेंस में आता है, I A S mains में या आपकी स्टेट पी सी एस की मेंस में ऐसा क्वेश्चन आता है, देखो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि किस प्रकार जो वेस्ट एशिया के रेतीले तूफान है ना, भारतीय मानसून के साथ इनका क्या संबंध है। एक क्वेश्चन तो मेंस में ये बन सकता है ना। एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि हाल ही में एक स्टडी प्रकाशित हुई थी कि रोजवी वेव है ना किस प्रकार भारतीय इंडियन मानसून को प्रभावित करती है। तो रोजवी वेव का जो लेसन मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे ऊपर आप एक काम करना, आई बटन में मैं बता दूंगा रोजवी वेव और इंडियन मानसून का संबंध, ये दोनों टॉपिक एक दूसरे से जुड़े हुए हैं कि रोजवी वेव इंडियन मानसून को कमजोर करती है, जब ये डस्ट जो ये तूफान है, आर्टिक ये जो पार्टिकल्स है, डस्ट पार्टिकल्स वगैरह है ना, ये तो इंडियन मानसून में पॉजिटिव संबंध है इनका। तो ऊपर आई बटन में आप देखना रोजवी वेव और इंडियन मानसून का ये लेसन जरूर देखना, आपको ये दोनों बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा इसमें ये देखने वाली बात है कि जो भी घटना घट रही है, यहाँ की घटनाएं घट रही है। आप जानते हो कि जैसे कि ये हमारा जैसे इक्वेटर है, ठीक है, यहाँ पे देखना इक्वेटर जीरो डिग्री, और जो दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवन आती है ना, इक्वेटर को पार करने के बाद में किधर मुड़ती है, दक्षिण पश्चिम हो जाती है कोरियोलिस फोर्स के कारण, ठीक है। तो इस समय I T C Z यहाँ पे है, ठीक है, लो प्रेशर जो जोन है I T C Z यहाँ पे, तो ये हवाएं क्या करेगी, इस लो प्रेशर जोन को भरेगी, है ना। और इस समय तिब्बत के प्लेटो पर भी मतलब गर्म हवाएं ऊपर उठती है, ठीक है। इसके कारण एक क्या होता है, जेट स्ट्रीम पैदा होती है जो कि यहाँ पे आती है। जेट स्ट्रीम का भी पूर्वी जेट बोलते हैं इसको, आप N C E R T eleventh class में पढ़ोगे तो ये पूर्वी जेट है, तो पूर्वी जेट का भी संबंध इसमें होता है। देखो इस समय आप जानते हो कि हवाएं इस तरफ आ रही है, ठीक है, और हवाएं इस तरफ आ रही है, यहाँ पे I T C Z low pressure zone है, यहाँ पे तिब्बत का पठार, इसमें दिखा रहा भी है कि ये गर्म प्रदेश बन रहा है। इस तरफ भी यहाँ ईरान प्लेटू वगैरह ये गर्म हो रहे हैं। तो इस तरफ से भी जो सामल विंड्स अभी पड़ी थी, इसके कारण क्या होगा, डस्ट पार्टिकल्स यहाँ पे काफ़ी हो जाएंगे, ठीक है। और ये डस्ट पार्टिकल काफ़ी पॉजिटिव रोल निभाएंगे किसमें, इंडियन जो मानसून है उसको मजबूत करने में। यही पूरी स्टडी है दोस्तों, और आप ये मैप बना सकते हो मेंस के एग्जाम में। अब सामान्य भाषा में यदि आपने ये टॉपिक समझ लिया तो डेढ़ सौ वर्ड में लिखना आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी। इसमें आपको अच्छे से एक दो डायग्राम बनाने और जो भी स्टडी है ना उसको आराम से पॉजिटिवली आपको चीज़ों को बता देना है। एक इंडियन मानसून को जोड़ के एक डायग्राम अच्छा मैप बना सकते हो तो बना देना, ठीक है। थोड़ा सा आप इसमें इस डायग्राम में देखने की कोशिश करना यहाँ पे कि डस्ट मानसून किस प्रकार, ये डस्ट मानसून है, डस्ट और मानसून किस प्रकार एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे थोड़ा सा ठीक है, यहाँ पे है देखो, ये मतलब सामल विंड्स इसमें बताई गई, ये सामल विंड्स है, ठीक है। और ये इस तरफ से यहाँ पे आ रही है अरब सागर की ओर, ठीक है। यहाँ पे देखो ये पार्टिकल्स, काफ़ी पार्टिकल्स है ना, और ये पार्टिकल्स ही इधर देखना आप, मतलब इसमें मैप में, इसमें जो Study है इसमें ये भी बताया गया है कि चाइना में भी इसका प्रभाव देखा गया है। जो टकला मकान आपका डेजर्ट है और एक यहाँ पे गोबी डेजर्ट है, उसका प्रभाव जो ईस्ट चाइना का जो मानसून है या जो वर्षा क्षेत्र है वहाँ पे भी इसका प्रभाव देखा गया है, यानी जो डस्ट पार्टिकल का प्रभाव पॉजिटिवली देखा गया है। जबकि जो अन्य नेगेटिव वाले हैं जैसे कार्बन वाले पार्टिकल, एरोसोल है, उनका प्रभाव तो नेगेटिव है इनके साथ में। देखो यहाँ पे आप देखोगे तो मतलब स्पष्ट तौर पे इनको इनको दिखाया गया है कि ईरान, ये जो मतलब अरबियन डस्ट है और जो ईरान की पठारी क्षेत्र से जो डस्ट आती है उसका पॉजिटिव संबंध किसके साथ, इंडियन मानसून के साथ इसको दिखाया गया है। तिब्बतन प्लेटू वाला भी इसको मतलब पॉजिटिव दिखाया गया है। तो ये सब मिलके क्या करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट मतलब यहाँ पे हो जाते हैं। ये Study वही है जो हमने ऊपर पढ़ी है कि किस प्रकार मतलब एक तरह से जो ईरानियन प्लेटू यहाँ पे है वो हीट करता है या या मतलब आपका तिब्बत का पठार है वो हीट करता है और फिर जो इंडियन मानसून है उसके अंदर पॉजिटिव रोल निभाते हैं। तो आप इस डायग्राम को थोड़ा सा पॉज करके आराम से समझ लेना, इसमें कुछ नहीं, वो ऊपर जो मैंने समझाया पूरा वही Study है कि किस प्रकार आ, मतलब अरबियन जो डस्ट है वो इंडियन मानसून के साथ मिलकर मतलब पॉजिटिव रोल निभाती है। इसका मतलब इस आर्टिकल में एक चीज़ और दी गई कि विश्व के जितने भी मरुस्थल है ना, उनकी जो आंधी तूफान जो आते हैं जिनके कारण मिट्टी पैदा होती है, एरोसोल जो पैदा होता है ना हवा के अंदर है ना, उस वो एक तो भूमिका निभाता है एरोसोल के रूप में, और ये भूमिका निभाते हैं किसमें, जो आपकी आर्द्रता होती है उसको संग्रहित करने में, यानी जल की बूंदें बनने में इनका बहुत ही बड़ा रोल हो जाता है। तो आशा करता हूँ ये लेसन आप लोगों को पसंद आया होगा। इसकी पी डी एफ मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, और कोई समस्या हो इस लेसन से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करना, मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। बहुत ही अच्छा टॉपिक है जो कि हमारे जी एस जो मेंस पेपर है उसमें जी एस फर्स्ट और जी एस थ्री में ये काम आएगा, और प्रीलिम्स में तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं फैक्चुअल। Thank you.